ध्यान ऋषि पतंजलि के आठ चरणों वाले योग अभ्यास में सातवें अंग के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है। यह अवस्था समाधि या अवशोषण से अंतिम है। दुर्भाग्य से, ध्यान शब्द का अनुवाद आमतौर पर ध्यान के रूप में किया जाता है, जिसका अर्थ स्थायी शांति की स्थिति है।
आइए संक्षेप में जाने की ध्यान क्या है। तो इतनी महत्वपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
ध्यान का अभ्यास करने से पहले योग के प्रासंगिक चरणों अर्थात यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार और धारणा का अभ्यास किया जाना चाहिए।
यम का अर्थ हिंसा, झूठ, चोरी, संवेदी अति सक्रियता और अधिग्रहण से दूर रहना है।
पवित्रता, संतोष, तपस्या, शास्त्रों का अध्ययन और उच्च सिद्धांत के प्रति समर्पण का अभ्यास करना नियम है। आसन और प्राणायाम के अगले दो चरण शरीर की मुद्राओं और श्वास के साथ प्रसिद्ध हैं, जो शरीर में उचित स्थूल और सूक्ष्म द्रव प्रवाह को सुविधाजनक बनाते हैं। आसन का अभ्यास करते समय एक विशेष सिद्धांत जैसे अनंत शून्य पर एकाग्रता की सिफारिश की जाती है। प्राणायाम का अभ्यास करते समय व्यक्ति को धारणा की स्थिति में रहना चाहिए। योग के उपरोक्त अंगों का अभ्यास करते हुए अभ्यासकर्ता को शारीरिक और मानसिक संरचना में परिवर्तन का एहसास होता है। प्रत्याहार मन को अंदर की ओर मोड़कर बाहर से सूचना के प्रवाह को रोकना है। मन की आंखों में एकाग्र ध्यान बनाए रखना धारणा है। ध्यान के कई घटक हैं। इस आमतौर पर ध्यान के रूप में अनुवादित किया जाता है, जिसमें ध्यान का पूरा महत्व नहीं होता है। यहाँ ध्यान और meditation के बीच अंतर को प्रस्तुत करने का प्रयास किया गया है। ध्यान एक सामान्य शब्द है जो शांत बैठने से लेकर गहन आंतरिक ध्यान केंद्रित करने तक फैला है, जैसा कि कई परंपराओं में अभ्यास किया जाता है।
National Center for Complementary and Alternative Medicine USA की आधिकारिक साइट इस प्रकार घोषणा करती है, ध्यान तकनीकों में विशिष्ट आसन, केंद्रित ध्यान या ध्यान भटकाने वालों के प्रति एक खुला रवैया शामिल है।
लोग इनका उपयोग शांति या आराम बढ़ाने, मनोवैज्ञानिक संतुलन में सुधार करने, बीमारी से निपटने या समग्र स्वास्थ्य और खुशहाली को बढ़ाने के लिए करते हैं। इस प्रकार ध्यान की परिभाषा शांत करने और मनोशारीरिक भार को कम करने की मानसिक प्रक्रिया पर आधारित है। वर्तमान शब्द ध्यान जागरूकता से संबंधित है, या तो केंद्रित या खुला, जब मन गतिविधि के एक क्षेत्र में ध्यान केंद्रित कर रहा हो। जागरूकता में मन के साथ साथ कम से कम एक इंद्रिय सक्रिय होती है। ध्यान में सभी इंद्रियां शांत होती हैं। प्रारंभ में केवल मन ही सक्रिय होता है। ध्यान में मन अपने विश्राम स्थान, अपने मूल की ओर केंद्रित होता है और इसे अस्तित्व का केंद्र कहा जाता है। हृदय में प्रतीकात्मक कमल की कली आमतौर पर नीचे की ओर मुड़ी हुई होती है। ये कमल की कली ऊपर की ओर मुड़ती है और जप और प्रार्थना जैसे अभ्यास करने पर खुलती है। इस प्रकार जप और प्रार्थना ध्यान के लिए आवश्यक शर्तें हैं। इसके अलावा जागरूकता का एक अंतिम बिंदु होता है जो सांसारिक ज्ञान प्राप्त करने या बनाने या शायद आध्यात्मिक अनुभव का स्पर्श से संबंधित है।
यह अभी भी शरीर और मन के माध्यम से अनुभव की तलाश कर रहा है। ध्यान में हम अनुभव से परे जाने का प्रयास करते हैं। हम परम वास्तविकता के स्तर पर हैं और हम उस वास्तविकता में खोए हुए हैं। यह वास्तविकता सापेक्ष नहीं बल्कि निरपेक्ष है। इसका वर्णन करने के लिए कोई शब्द नहीं है क्योंकि यह मन से परे का अनुभव है। इसलिए एशिया के प्राचीन ग्रंथों में कहा गया है, जो जानता है वो बात नहीं करता। जागरूकता हमें पसंद नापसंद और विश्लेषण तथा शायद संश्लेषण की ओर ले जाती है। पहले संस्कार या पूर्व अनुवांशिक अनुभव और विचार उत्पन्न होते हैं और जब हम दुनिया और खुद के बारे में नया ज्ञान प्राप्त करते हैं तो वे मजबूत या संशोधित हो जाते हैं। पुराने संस्कारों को तोड़ने के लिए ध्यान का अभ्यास किया जाता है। ये पूर्ण वैराग्य पर आधारित है। शरीर और मन के प्रति सभी लगाव को पार करना चाहिए और केवल वास्तविकता तक पहुंचने का मकसद ही मुक्ति का मार्ग रोशन करना चाहिए। जागरूकता प्रथाओं और ध्यान के बीच एक और महत्वपूर्ण अंतर यह है, पूर्व में हम मन से परे और बेजान लगते हैं, जबकि ध्यान में हम अपनी स्थिति के बारे में पूरी तरह से जागरूक होते हैं। कारण बहुत सारे हैं, केवल आत्मा ही चेतना और आत्मा जागरूकता से संपन्न है। यह मन और शरीर के सभी पहलुओं को सक्रिय करने वाला बुद्धिमान सिद्धांत है। इसलिए मन की कोई भी अवस्था केवल एक क्षणिक अवस्था होती है और यहाँ तक कि गहरी नींद जैसी अवस्था जिसमें मन बंद लगता है, वास्तव में मन की एक अवस्था है। गहरी नींद की शून्यता को जड़ समाधि, एक निर्जीव समाधि कहा जाता है। ध्यान में आत्मा ही चमकती है और इसलिए व्यक्ति पूर्ण जागरूकता की स्थिति में होता है। केंद्रित विचार में कोई जागरूकता नहीं होती है। ध्यान और समाधि अवस्थाओं में अनुभव की गई कुल जागरूकता की तो बात ही छोड़ दो। ध्यान में यह महत्वपूर्ण है कि हम प्रेम की भावना के रूप में शामिल करें। इस प्रेम की तुलना वस्तुओं और लोगों के प्रति प्रेम से नहीं की जा सकती है। यह उच्चतम स्तर पर है, ईश्वर या पुरुष के प्रति प्रेम। जैसे एक शिशु अपनी माँ के साथ एकाकार महसूस करता है, हम पुरुष के साथ एकाकार महसूस करते हैं और खुद को इस भावना में विलीन कर देते हैं। केंद्रित ध्यान हमें प्रेम की इस तीव्र भावना से दूर ले जाता है, जबकि ध्यान गुरु और पुरुष के प्रति प्रेम पर टिका रहता है। सच्चे प्यार की तरह यहाँ भी हम भगवान के लिए भगवान से प्यार करते हैं, किसी व्यक्तिगत लाभ के लिए नहीं। इस प्रेम को भक्ति कहा जाता है और इसे तीव्र लालसा और ईश्वर के प्रति समर्पण के रूप में परिभाषित किया गया है, जिसमें प्रेम हमारी लालसा को प्रेरित करता है। इस प्रकार ये कहा जा सकता है कि ध्यान में प्रेम की गहरी भावना वो स्थायी शक्ति है जो हमें पुरुष से बांधती है। फिर ध्यान का अर्थ केवल भगवान की छवि या प्रतीक को घूरना और फिर आंखें बंद करना नहीं है।
हम ईश्वर के साथ एकाकार महसूस करने का प्रयास करते हैं। पूजा आदि में पूर्व प्रशिक्षण के बिना हमारा प्रयास केवल स्मृति मंथन की ओर ले जाएगा, जिससे अच्छी और बुरी यादें सामने आएगी।
ये यादें हमें ध्यान के लक्ष्य से दूर ले जा सकती है। जब हम ईश्वर के प्रति जुड़ाव और प्रेम महसूस करते हैं, तभी ध्यान शुरू होता है।
ये ध्यान दिया जाना चाहिए कि ध्यान में कोई खाली दिमाग नहीं होता है। जब हम किसी वस्तु को अपनी इंद्रियों में से एक के साथ अनुभव करते हैं तो यह मन तक पहुँच जाती है जो फिर इसे स्वयं के सामने प्रस्तुत करता है। ये स्वयं या पुरुष ही है जो अंततः वस्तु का अनुभव करता है। मन और उसके सभी व्युत्पन्न टेलीफोन नेटवर्क में तारों की तरह है, वे केवल संवाद करते हैं लेकिन उनकी अपनी कोई चेतना नहीं होती। इस उदाहरण में तारों की तरह मन के संदेश को विकृत कर सकता है। मन अपने पूर्वाग्रहों और प्राथमिकताओं के आधार पर संवेदी डेटा में अपने घटक जोड़ता है। मन हमेशा गतिशील रहता है, अपनी कल्पनाओं के लिए रास्ता खोजता है और कभी आराम नहीं करता। ध्यान दें कि चेतना से रहित होने पर भी मन हर समय उतार चढ़ाव वाला हो सकता है। समुद्र की लहरें बुद्धिमान नहीं होती है, फिर भी वे कई बाहरी कारणों से हर समय सक्रिय रहती है। मन संसार के साथ अंतःक्रिया करता है और इस अंतःक्रिया के तीन घटक होते हैं, वे हैं स्वयं मन, वस्तु और अंतःक्रिया की प्रक्रिया। समापत्ति शब्द का उपयोग तीन तरीकों को अलग करने के लिए किया जाता है। वस्तु, मन या अवलोकन की प्रक्रिया प्रत्येक प्रकार की समापत्ति में फोकस हो सकती है, एक रहस्यमय मंत्र पर एकाग्रता के साथ और एक उच्च सिद्धांत के प्रति प्रेम और समर्पण के साथ व्यक्ति ध्यान की ओर बढ़ रहा है। योग में पुरुष या आत्मगहन ध्यान में व्यक्ति को अपने आप चमकाता है और व्यक्ति समाधि अवस्था के लिए तैयार होता है। इस प्रकार बाहरी दुनिया के साथ मन की बातचीत के यौगिक मॉडल और स्वयं के साथ एकता की स्थिति तक पहुँचने के लिए इसके कामकाज को पार करने के तरीकों को प्रमाणित करने के लिए बहुत रुचि रखता है। ये गहन ध्यान का प्रारंभिक बिंदु और मुक्ति की आवश्यकता है। इस प्रकार ये देखा गया है कि ध्यान शरीर और मन की जटिलता को शांत करने और सामान्य होम्योस्टेसिस प्राप्त करने के लिए है। ध्यान आनंद की एक झलक भी प्रदान कर सकता है। जब तक किसी शाश्वत सिद्धांत के प्रति गहरा प्रेम और श्रद्धा न हो, ध्यान को ध्यान के रूप में अनुवादित नहीं किया जा सकता है। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।